अस्सलाम वालेकुम जी, I am Zohaib from Zohaib Machines. उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए सिंगर कंपनी की fairy land sewing machine लेकर आया हूँ। ये स्विंग प्लस embroidery machine है। इसका मॉडल नंबर है नाइन एट डबल जीरो। ये सादा सिलाई जिगजैग पीको ओवरलॉक काज के साथ साथ आपको built in decorative design alphabetic stitches तो देती ही देती है। इसके साथ साथ आप जिनोमे नाइन फाइव डबल जीरो के बारे में जानते होंगे या जिनोमे इलेवन थाउजेंड के बारे में जानते होंगे, एग्जैक्टली वैसे ही ये मशीन भी embroidery रिजल्ट देती है और इसके अंदर भी मेमोरी कार्ड लगता है इसका, और आपको इसके साथ एक अदद फ्रेम भी दिया जा रहा है। ये एग्जैक्टली सेम वही साइज़ है जो जिनोमे नाइन फाइव डबल जीरो मशीन के साथ आता है। ये इतना बड़ा ही डिज़ाइन बना सकती है। इन बिल्ट डिज़ाइंस तो इसके अंदर हैं ही हैं, इसके साथ साथ आपको एक अदद मेमोरी कार्ड भी मिल रहा है। इसके साथ ये तमाम तर पैकेज, embroidery यूनिट, ये तमाम तर चीज़ें आपको इस मशीन के साथ मिलेंगी। इस मशीन की वीडियो मैं दो पार्ट्स में बनाऊंगा, वो इस वजह से क्योंकि ये काफ़ी लेंथी हो जाएगी। तो सबसे पहले इन बिल्ट जितने इसके अंदर स्टिचेस हैं वो आप लोगों को बताएंगे और उसके बाद फिर आप लोगों को मैं बताऊंगा कि इसके अंदर embroidery यूनिट किस तरीके से लगाया जा सकता है। सबसे पहले इसका एक्सेसरी बॉक्स लगा लेते हैं। आप मेरे बैक पे भी देख रहे होंगे, मेरे पास इस टाइम पे टोटल थ्री पीसेस अवेलेबल हैं, जिसमें से एक ऑलरेडी बुकड है और दो पीसेस जो हैं वो आपको इस टाइम पे मिल जाएंगे। तो वीडियो जैसे ही लगे कोशिश कीजिएगा, जो लोग embroidery machine के बारे में और जो कह रहे थे जो मशीन सस्ती होगी उसके बारे में आए तो हमें लाजमी बताइएगा। तो ये बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में, क्योंकि जिनोमे मेमोरी क्राफ्ट नाइन फाइव डबल जीरो तो इस वक्त तकरीबन कोई दो लाख के करीब चली गई है, तो वो क्वाइट एक्सपेंसिव हो गई है। तो इस वजह से ये उसकी तकरीबन प्राइस में आपको मिल जाती है मशीन। तो आप अगर ये बाय करना चाहें तो एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके, क्योंकि ये पाकिस्तान में बहुत लिमिटेड पीसेस हैं जो कि embroidery यूनिट के साथ आते हैं। ये मशीन अगर embroidery यूनिट के बगैर हो तो ये बिल्कुल इसके बहुत सारे फीचर्स काम नहीं करते, तो इस वजह से इसकी प्राइस उस हिसाब से नहीं होती। बट अगर embroidery यूनिट के साथ आपको अगर embroidery वाली मशीन चाहिए वो आपको Zohaib Machines पे इस टाइम पे अवेलेबल मिलेगी। मैं अगेन बता रहा हूँ, मेरे पास दो पीसेस हैं, जो पहले पेमेंट करवाएगा उसको दे दी जाएगी ये मशीन। चलता हूँ मशीन की तरफ और आप लोगों को सबसे पहले इसके इनबिल्ट स्टिचेस के बारे में बताता हूँ और उसके बाद इससे नेक्स्ट पार्ट के अंदर आपको बताऊँगा कि ये embroidery किस तरीके से करती है। इसके अंदर भी बहुत सारे डेकोरेटिव डिज़ाइंस होंगे, तो मिस ना कीजिएगा इस वीडियो को। तो यहाँ पे जो जो एसेसरीज इसके साथ मिल रही हैं, सबसे पहले मैं आप लोगों को वो दिखा देता हूँ। एक अदद मेमोरी कार्ड है, कांच वाला फुट है, स्क्रू ड्राइवर है, सीम रिपर है और इसके अलावा डिफरेंट इसके फुट्स हैं, जैसा कि ओवरलॉक पीको और मास्टर फुट और हिडन स्टिच वगैरह के लिए होता है। इसके अलावा ये कि इसकी एक्स्ट्रा वायर है, इसका क्या काम होगा वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको ज़रूर समझ आ जाएगी। और इसके साथ एक ये embroidery का फ्रेम है, ये ओरिजिनल फ्रेम होगा, चाइना का या इस किस्म का नहीं होगा, ये ओरिजिनल सिंगर कंपनी का अपना ओरिजिनल फ्रेम है। एक अदद आपको ये कंप्लीट embroidery यूनिट मिलता है। इसका एक्सेसरी बॉक्स इसके साथ मैंने अटैच कर दिया है। ये सामने इसके बिल्ट इन सारे स्टिचेस आ रहे हैं, ये तमाम तर चीज़ें इसके अंदर बिल्ट इन है। सामने नज़र आ रहा है आपको सिंपल स्टिचिंग वगैरह, यूटिलिटी स्टिचेस वगैरह, डेकोरेटिव स्टिचेस वगैरह काफ़ी अच्छे आ जाते हैं। फिर उसके बाद आगे embroidery के स्टिचेस आ जाते हैं। ये देखें काफ़ी खूबसूरत फूलों वाले डिज़ाइंस वगैरह हैं। अच्छा, कुछ लोग इस चीज़ पे थोड़ा सा परेशान होंगे कि जापानीज़ लिखी हुई है तो जापानीज़ को हम लोग किस तरीके से पढ़ेंगे, तो वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, कोई मुश्किल काम नहीं है। गूगल ट्रांसलेटर एप्लीकेशन मैंने ओपन कर ली है।
और यहाँ पे मैंने जापानीज़ टू इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया है। अब मैं कैमरा ऑप्शन के ऊपर जाऊँगा और कैमरे को ऑन करूँगा तो सामने अपनी मशीन की स्क्रीन के बिल्कुल ऑपोजिट रखूँगा। तो अब आप ये देखें, जैसे ही आपके पास अगर इंटरनेट अवेलेबल होगा तो जितनी भी जापानीज़ लिखी हुई है वो तमाम तर आप देख सकते होंगे इंग्लिश में ट्रांसलेट हो गई है। आप इसकी यहाँ से पिक्चर कैप्चर करें और इसको आराम से बैठ के पढ़ सकते हैं आप कि एग्जैक्टली क्या लिखा हुआ है, कौन सा बटन किस काम आता है, कौन सा ऑप्शन किस चीज़ के लिए है। ये देख लें, बिल्कुल मैंने ओके, तो सबसे पहले जब हम मशीन को ऑन करेंगे तो मशीन अपने सिंपल स्टिचिंग मोड के ऊपर इस तरीके से आएगी कि यहाँ पे हमारे पास ये ऑप्शन सामने नज़र आ रहे होंगे। सबसे पहले ऊपर जो है वो टांका बड़ा छोटा करने का ऑप्शन है, सॉरी फर्स्ट ऑप्शन को जैसे ही सिलेक्ट किया तो यहाँ से जो है ये आप देख सकते हैं कि ये इस तरीके से सारी डिज़ाइनिंग वगैरह आ जाती है इसकी। जौन से भी स्टिच को आप सेलेक्ट करेंगे मशीन वही वाला टांका बनाना शुरू कर देगी। ठीक है, ये ऊपर जो है वो टांका बड़ा छोटा करने के लिए और ये वाला जो है जिगजैग बड़ी छोटी करने के लिए इसके अंदर इसकी गाइड दी गई है, जैसा कि आप यहाँ सामने देख सकते हैं। यहाँ से आप इसको ओपन करेंगे तो ये सारी गाइड है जापानीज़ के अंदर। आप इसको गूगल ट्रांसलेटर के थ्रू, जैसा मैंने पहले बताया, इंग्लिश में भी कर सकते हैं। यहाँ से वापस चले जाते हैं और बहुत ईजी है, जस्ट आपने सिंगल क्लिक करना है और इसी तरीके से ये डिफरेंट डिज़ाइंस वगैरह आते रहते हैं। यही डायग्राम्स ऊपर भी मेंशन की हुई हैं तो इस वजह से आपको इसको चलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपने ये देखें इस तरीके से ये वन और ये टू, ये बाकायदा एरोस बने हुए हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसके अंदर। और मेक श्योर कीजिएगा जब भी आपने धागे को डालना है ये आपका फुट जो है वो ऊपर होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ से इधर, यहाँ से वापस ऊपर, ये देखें ये एरोस बने हुए हैं। सम टाइम ये हुक नीचे गई होती है तो आपने ये मेन व्हील को यहाँ से मेन व्हील को घुमा के ऊपर ले आना है और यहाँ से इस हुक की बैक साइड से आपने सीधा नीचे ले जाना है। सामने फ्रंट साइड से हमने सुई में धागे को डाल देना, ठीक है, सुई में हमने धागे को डाल दिया। इसी तरीके से नीचे बॉबिन का धागा डालने का भी तरीकाकार बहुत इजी है। जस्ट इसको यहाँ से फ्लिप करके ओपन करेंगे और इस तरीके से इस बॉबिन को यहाँ से बाहर निकाल लें, ठीक है। ये बॉबिन जस्ट आपने यहाँ पे रख देनी है और उसके बाद एक सेंटर में कट है, उस कट से लेफ़्ट करके छोड़ देंगे और ऊपर वाले धागे को पकड़ के इस बटन को दो दफ़ा प्रेस करेंगे, निडल अप एंड डाउन वाले बटन को।
यहाँ पे मशीन को मैं ऑन कर लेता हूँ। जैसे ही मैं मशीन को ऑन करूँगा मशीन अपने मेन मेन्यू के ऊपर आएगी और उसके बाद मैं स्क्रीन से फ़र्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करके सिंपल स्टिचिंग इसकी सेलेक्ट कर लूँगा और कपड़ा लगा के मैं आपको इसकी सिंपल स्टिचिंग करके दिखाता हूँ। यहाँ से स्टार्ट कर दिया मैंने मशीन को, मशीन ने अपनी सिंपल स्टिचिंग स्टार्ट कर दी। यहाँ से स्पीड स्लो, मीडियम और राइट साइड पे फुल फास्ट हो जाएगी। ये इस मशीन के बटन है, एक रिवर्स का है, निडल अप डाउन और ये कट कटर का बटन है। इसको जैसे ही आप प्रेस करेंगे थ्रेड कट हो जाएगा। अभी आप इसका स्टिच चेक कर लें, नीचे वाली साइड और ऊपर वाली साइड से बिल्कुल नीट इसका स्टिच है।
अब मैं इसके ज़िगज़ैग के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लूँगा और आपको इसकी ज़िगज़ैग करके भी दिखाता हूँ।
मैंने इसकी दोनों किस्म की ज़िगज़ैग कर दी हैं, एक टांका छोटा करके भी आपको करके दिखा दिया है और एक नॉर्मल ज़िगज़ैग करके भी दिखा दिया मैंने आपको। अब इसके अंदर जो डिफरेंट डेकोरेटिव designs हैं उसके ऊपर आ जाते हैं। मेन मेन्यू पे जाने के बाद ये सेकंड वाला बटन आपको नज़र आ रहा है, इस बटन को प्रेस करेंगे तो इसके डेकोरेटिव designs वगैरह सामने आ जाएंगे। जस्ट आपने उसके ऊपर क्लिक करना है और वो सिलेक्ट हो जाएगा और उसके बाद वो डिज़ाइन मशीन बनाना शुरू कर देगी। सबसे मेन वाले बटन के अंदर इसके अंदर यूटिलिटी स्टिचेस हैं, जैसा कि सादा सिलाई, ज़िगज़ैग, पीको, ओवरलॉक और काज वगैरह, ये तमाम तर चीज़ें जो कि मैं आगे चल के आपको दिखाऊंगा भी, बनाकर भी दिखाऊंगा। ये इसका एक फ्रंट बैक वाला स्टिच है जो कि इस टाइम पे बन रहा है और ये भी आप देख लें काफ़ी ईजीली और नीट तरीके के साथ ये मशीन बना रही है। अब मैं कोशिश करता हूँ आपको फास्ट फॉरवर्ड में इसके डिफरेंट किस्म के डेकोरेटिव designs वगैरह बनाकर दिखा दूँ, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो रही है, क्योंकि इस मशीन के अंदर फंक्शंस ही इतने ज़्यादा हैं, तो मेरी कोशिश है कि कम से कम टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें इसकी दिखा सकूँ।
ये देखें कितनी खूबसूरत डिज़ाइनिंग मशीन अभी कर रही है। अभी मज़ीद और स्टिचेस भी हैं, वो भी बनाते हैं इसके ऊपर। अभी तो काफ़ी सारे डिज़ाइंस वगैरह मौजूद हैं यहाँ पे। इस मशीन के ऊपर आप कोई भी नाम वगैरह भी लिख सकते हैं। इसके अंदर ये भी ऑप्शन है, आप स्मॉल फ़ॉन्ट में लिखना चाहें या नॉर्मल फ़ॉन्ट में। इसके अलावा अटैलिक फ़ॉन्ट में लिखना चाहें तो वो भी पॉसिबिलिटी है। तो हम इस मशीन का नाम लिख देते हैं S I N G E और आर। ये आप देख सकते हैं मशीन ने अपना नाम लिख दिया सिंगर। इस मशीन के ऊपर काज करने का तरीका देखते हैं। काज करने के लिए हमें ये वाला फुट रिक्वायर्ड होगा। इस साइड पे हमने बटन का साइज़ देना है जितना हमने काज करना है। उसके बाद इस ऑप्शन पे आने के बाद लास्ट ऑप्शन है हमारे पास, यहाँ से हम इसके ऊपर one two three four five five types के हम इसके ऊपर काज कर सकते हैं। हम एक नॉर्मल काज सेलेक्ट करते हैं और ये फुट यहाँ पे लगाते हैं। इसके अंदर काज वाला फुट लगाने के लिए यहाँ पर आपने ये पिन देख रहे हैं, यहाँ पे आपने इसको डाउन कर देना है और मेक श्योर कीजिएगा यहाँ पर एक सेंसर लिवर होता है इस जगह पर, ये सेंसर लिवर डाउन करना ज़रूरी है। अगर ये डाउन नहीं होगा तो मशीन काज नहीं करेगी। आपने देखा मशीन ऑटोमेटिकली स्टॉप हो गई। उसके बाद अब यहाँ पे इसका थ्रेड कट रहा है, यहाँ से हम इस बटन को प्रेस करेंगे, हमारा थ्रेड जो है वो कट जाएगा, ये फैब्रिक जो है ये रिमूव हो जाएगा। आपको इसके साथ सीम रिपर दिया जा रहा है, इसके थ्रू आप इसको कट कर सकते हैं और ये आपका एक काज कंप्लीट हो गया। इस मशीन के ऊपर ओवरलॉक करने के लिए हमें ये वाला फुट रिक्वायर्ड होगा। इस फुट को लगाने का तरीकाकार ये है कि यहाँ पे आपने इसके नीचे यहाँ पे रख देना और उसके बाद ऊपर से फुट को डाउन कर लेना, ये ऑटोमेटिकली इसको ग्रिप कर लेगा। यहाँ ऊपर भी चार्ट पे बताया हुआ है कि इसके अंदर ओवरलॉक वाला स्टिच कौन सा है, यहाँ पे भी मैं आपको बता देता हूँ। One two three ये थ्री टाइप्स की ओवरलॉक कर सकती है। हम सबसे फर्स्ट नंबर वाली ओवरलॉक सेलेक्ट करेंगे और इसके अंदर एक ब्लैक कलर का सेपरेटर होता है ऑलरेडी फुट के अंदर दिया हुआ, तो हम इससे लेफ़्ट हैंड साइड पे कपड़े को रखेंगे, कंप्लीट फुट के नीचे कपड़े को नहीं रखेंगे, क्योंकि हमें पता है कि ओवरलॉक जो है कपड़े के एज के ऊपर होती है। ये हमारे कपड़े के ऊपर ओवरलॉक हो गई, ये दूसरी साइड से, और ये बिल्कुल एज जो है कपड़े का लॉक हो जाएगा। सिंगर की मशीन के ऊपर पीको करने के लिए हमें सबसे पहले एक अदद दुपट्टा चाहिए और यहाँ से हम मेन पर आते हैं और यहाँ से हम इसकी सिंपल जिगजैग को सिलेक्ट कर लेते हैं। पीको के लिए फुट आपको मशीन के एसेसरी बॉक्स के अंदर दिया गया होगा, ये वाला फुट आपने लगाना है। इस फुट को लगाने का तरीकाकार यह है कि यहाँ पे आपने इसको इस जगह पे रख देना है फुट इंजेक्टर के नीचे, और ऊपर वाली साइड से आपने जैसे ही आप फुट को डाउन करेंगे ये ऑटोमेटिकली मशीन इस फुट को ग्रिप कर लेगी। यहाँ पे आपने कपड़े को लगा देना और उसके बाद यहाँ से स्टार्ट कर देना। ये आप देख सकते हैं ये मशीन ने पीको कर दी नीचे वाली साइड से, ऊपर वाली साइड से। ये बिल्कुल कपड़े का एज जो है वो गोल हो गया। पहले इस तरीके से रफ़ था और ये इस तरीके से आप अपने पूरे दुपट्टे को घर बैठे पीको कर सकते हैं, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंगर मशीन के ऊपर बॉबिन फिल करने का तरीकाकार देख लें। बॉबिन को आपने इस जगह पे लगा देना है। वैसे तो इसके अंदर एक होल होता है, उसके अंदर भी आप धागे को लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ से आपको बता दूँ कि आपने यहाँ से नंबर वन, नंबर वन के बाद यहाँ से आपने इसको बैक साइड पर ले जाना है और उसके बाद थोड़ा सा आप हाथ के साथ इसके ऊपर वाइंड कर दें, या इसका जो होल मैंने आपको बताया उस जगह पे आपने थोड़ा सा अपने धागे को बाहर की तरफ निकाल लेना है। इसको राइट साइड पे प्रेस कर दें और उसके बाद मशीन को स्टार्ट कर दें। मशीन स्टॉप हो जाएगी, बॉबिन फिलर फिल होना शुरू हो जाएगा।
इस मशीन का नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको बर वक्त मेरी वो वीडियो मिल सके। Thank you, अल्लाह हाफ़िज़।